पुलिस अभिरक्षा से छुड़ाने के लिए पुलिस पार्टी पर हमला किए जाने के एक मामले में अभियुक्तों को दोषी करार देते हुए 10 वर्ष का कारावास और पांच हजार रुपये का अर्थदंड एवं अर्थदंड न अदा करने पर तीन माह के अतिरिक्त कारावास से दंडित किया गया है। अभियुक्तों के विरुद्ध यह फैसला सत्र न्यायाधीश सीतापुर मनोज कुमार तृतीय ने सुनाया है। अभियुक्त छैलू उर्फ छन्नूलाल, शिवप्रसाद व रामपाल प्रत्येक को धारा 326/34 के अंतर्गत दोषी पाते हुए 10 वर्ष के कारावास व 5000 रुपये अर्थदंड से दंडित किया गया है। अभियोजन पक्ष के अनुसार जनपद सीतापुर के थाना तालगांव के उपनिरीक्षक रामनाथ रावत ने 7 मार्च 2009 को एक मुकदमा दर्ज कराते हुए कहा था कि वह मैं हमराही एससीपी विंद्र प्रसाद सोनकर, कांस्टेबल मुकेश मिश्रा, फयाज अली, दिनेश त्रिपाठी के साथ तामील वारंट में थाना तालगांव क्षेत्र के ग्राम जन्मनापुर मजरा गोलरिया में पहुंचे और वारंटी छन्नूलाल उर्फ छैलू पुत्र नंदलाल के मकान पर पहुंचे। इस दौरान पुलिस को आता देखकर आरोपी दीवार कूदकर भाग गया, लेकिन उसे घेरकर पकड़ लिया गया, जिसके बाद उसके परिवार वालों ने शोर मचाया और इस दौरान परिवार वालों ने पुलिस पार्टी पर लाठी डंडा, बाका आदि से हमला कर दिया। मामले में छन्नूलाल का लड़का शिवप्रसाद, चाचा उमराव, रामपाल छैलू की पत्नी शिवप्रसाद व कमलेश की पत्नी पर पुलिसकर्मी को मारने पीटने का आरोप लगाया गया। मुकदमा तहरीर के आधार पर उक्त लोगों के विरुद्ध धारा 147, 148, 307, 323, 353, 326, 130 के अंतर्गत मुकदमा पंजीकृत किया गया था। इस मामले की विवेचना उपनिरीक्षक कालीचरण गुप्ता द्वारा की गई। अभियोजन पक्ष की तरफ से पैरवी बीजीसी किन्नल शशांक शुक्ला एवं गौरव मिश्रा ने की। सत्र न्यायाधीश मनोज कुमार तृतीय ने दोनों पक्षों को सुनने के बाद छैलू उर्फ छन्नूलाल, शिवप्रसाद, रामपाल को धारा 323/34 के अंतर्गत दोषी मानते हुए 10 वर्ष के कारावास व 5000 रुपए के अर्थदंड से दंडित किया है। Bureau report, eye India.
BS educational महाविद्यालय लखनऊ विश्वविद्यालय से संबद्ध छात्र छात्राओं के लिए उत्कृष्ट शिक्षण संस्थान बीए, एमए, बीकॉम, एमबीए व अन्य कोर्सेज के लिए आज ही संपर्क करें। खैराबाद, बिस्वा रोड, पकरिया, सीतापुर। सत्र 2023-24 के लिए प्रवेश प्रारंभ। खबर आपकी, नजर हमारी, देखते रहिए आई इंडिया।